कितनी बार हुआ राजीव जेटली जी, जिसका आप पर आरोप लग रहा है कि आपकी सरकार आ जाएगी तो मध्य प्रदेश की सरकार गिरा देंगे, और आपके नेता ये बात पहले भी कहते रहे, इनकार मत कीजिएगा इससे कि आपके नेताओं ने कहा नहीं ऐसा।
देखिए अभी आलोक जी ने, नहीं मैं केवल इतनी बात कहना चाहता हूँ। आलोक जी ने अभी एक बात कही, बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी। उन्होंने कहा कि वहाँ का जो स्वर्ण जाति थी उसको ऐसा एहसास हो रहा था कि शायद हमारे अधिकार जा रहे हैं, लेकिन एक जब हमने 10% आर्थिक आधार पर आरक्षण दिया तो सभी को एहसास हुआ, चाहे सामाजिक सुरक्षा की बात करें, आर्थिक सुरक्षा की बात करें, दोनों तरह की सुरक्षा के अंदर पूरा मध्य प्रदेश समावित हुआ। अब देखिए 109 सीटें हमारी वहाँ पर हैं, 114 सीटें कांग्रेस की हैं, बावजूद उसके कि हमारा वोट परसेंटेज ज़्यादा था वहाँ पे, और वोट परसेंटेज ज़्यादा होने के बावजूद नंबर्स कांग्रेस के पास ज़्यादा रहे हैं। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। कितनी देर तक कांग्रेस की सरकार चलती है ये कहना भी मुश्किल है।
मतलब आप चलने नहीं देंगे ना, ये आपने तय कर रखा है पहले से कि अगर हमारी सरकार केंद्र में दोबारा आ जाती है तो हम इनको नहीं चलने देंगे।
मैंने आपसे कहा आर्थिक और सामाजिक, नहीं, आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा के साथ अगर वहाँ की जनता ये निर्णय लेगी कि हमें एक सक्षम और मजबूत सरकार चाहिए जिसने हमारी गरीबी दूर करी, हमारा अंधकार दूर किया, तो वो
भाई जनता को जो निर्णय लेना था वो ले चुकी, उसने वोट कर दिया, विधानसभा में अलग किया। अगर lok sabha में जैसा इस समय दिख रहा है तो पता लग जाएगा कि lok sabha में अलग किया, विधानसभा में तो अगर आपको मुख्यमंत्री चुनना होता तो 5 सीट और दे देती जनता आपको।
नहीं, मुख्यमंत्री के लायक तो उनके पास सीट्स नहीं थी, मुख्यमंत्री के लायक सीट्स नहीं थी। मैं आपको बार बार यही कह रहा हूं कि नंबर ऑफ वोट्स की, परसेंटेज ऑफ वोट की बात कीजिए, नंबर ऑफ सीट की बात कीजिए, अधिकारों की बात कीजिए, अंधकार दूर करने की बात कीजिए, किसानों की बात कीजिए, महिलाओं की बात कीजिए, कोई भी ऐसी बात तो नहीं है ना।
मतलब आपका आदमी खरीदे तो हॉर्स ट्रेडिंग, लेकिन आप आदमी खरीदे तो वो हॉर्स ट्रेडिंग नहीं है, वो लोकतंत्र की जय जयकार है।
या नहीं, बिल्कुल नहीं। लोग, मैं हॉर्स ट्रेडिंग की बात नहीं कह रहा हूं, मैं तो केवल कह रहा हूं मध्य प्रदेश तो ऐसा प्रदेश है जिसने बार बार मोहर लगाई है अपनी, बार बार मोहर लगाई है, इस बार भी मोहर लगाई है।
तो फिर कैसे आप 109 से 114 जाएंगे?
ज्यादा किसको वोट मिले, परसेंटेज ऑफ वोट ज्यादा किसको मिले? भारतीय जनता पार्टी को मिले।
सर आप जानते हैं हम जिस लोकतांत्रिक व्यवस्था का हिस्सा हैं वहां परसेंटेज ऑफ वोट से ज्यादा नंबर ऑफ सीट्स के ऊपर चीजें तय होती हैं।
अधिकार किसको? तो नंबर ऑफ सीट्स की भी बात करें, नंबर ऑफ सीट्स की भी बात करिए आप। कोई कौन सा मैंडेट मिला कांग्रेस पार्टी को वहां पे सरकार बनाने का, कौन सा मैंडेट मिला बताइए?
तो आप बना लेते, किसने रोका था क्या आपको?
मैंने आपसे कहा,
अगर सामने वाला गठबंधन पहले से तैयारी करके बैठा हुआ है और आप वहां गठबंधन की स्थिति में नहीं थे, आप इस उम्मीद में बैठे थे कि आपको पूरा बहुमत मिल जाएगा, वो नहीं मिला, तो किसकी गलती है?
आलोक जी की बात को ही मैं आगे बढ़ा रहा हूं। मैंने आपसे बोला सामाजिक सुरक्षा हमने दी कानून बना के, आर्थिक सुरक्षा भी हमने दी, वो भी कानून बना के।
हाँ बढ़ाइए।
अब दोनों सुरक्षा जब हमने दी तो कोई वंचित, ऐसा कोई ऐसा वर्ग नहीं जो वंचित रह जाता अपने अधिकारों से।
एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा ashutosh जी, एक परसेप्शन बन जाता है और वो परसेप्शन ये होता है सत्ता पक्ष का कि अगर हमारे पास नंबर्स हैं lok sabha में और थोड़ा सा भी मार्जिन नीचे ऊपर होता है विधानसभा में, तो जिसकी सरकार, जिसकी लाठी होती है केंद्र में, भैंस भी विधानसभा में उसी की होती है, बस ये कंफर्म माना जाता है। क्या वही एक प्री कंसीव्ड नोशन और एजम्पशन पे अब जो हम हलचल देख रहे हैं मध्य प्रदेश में हो रही है,
देखिए, पहले तीन बातें कहना चाहूँगा संक्षेप में। पहली बात यह है कि वहाँ मध्य प्रदेश के अंदर जो सरकार बनी, जिसके पास नंबर्स है उसकी सरकार बनेगी, अन्यथा अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार 1988 में और 1998 में 99 में नहीं बनती, क्योंकि उनके पास सिंगल पार्टी के होने के नाते बहुमत नहीं था। दूसरी बात यह है कि मैं ये कहना चाहता हूं कि ये तीनों सरकारें, मध्य प्रदेश की सरकार, राजस्थान की सरकार, कर्नाटक की सरकार, 6 महीने से ज़्यादा नहीं चलने वाली है। इन या तो गिर जाएंगे या गिरा दी जाएंगी। वहाँ मध्य
राजस्थान की भी?
राजस्थान की भी।
राजस्थान की भी, क्योंकि जो पैटर्न मैं देख रहा हूं कि अभी नतीजे आए नहीं और उसके पहले वहां पे हलचल शुरू हो गया, अस्थिरता का दौर शुरू हो गया। तीसरी बात, अगर आप अतीत में जाएं तो 1977 के अंदर जब जनता पार्टी की सरकार आई तो उन्होंने कहा कि मैंडेट हमको मिला है जनता का, इसलिए कांग्रेस की 9 सरकारें बर्खास्त कर दी गई। और यह परंपरा जो शुरू हुई तो 1980 में जब इंदिरा गांधी की सरकार आई तो उन्होंने विपक्ष की 9 सरकारें बर्खास्त कर दी, बोले मैंडेट मेरे पास है। लेकिन अब जो मैंडेट आता है वो मैंडेट स्प्लिट होता है, विधानसभा का रिजल्ट अलग आता है, lok sabha का रिजल्ट अलग आता है। आप दिल्ली का देख लीजिए, 2014 के अंदर 7 की 7 सीटें BJP को मिली, 2015 में 67 सीटें आम आदमी पार्टी को मिली। इस बार भी अगर आप देखें तो जो अगर एग्जिट पोल के नतीजे सही हैं, मैं मानता हूं कि बहुत गलत नहीं होंगे उसमें, तो विधानसभा में जो BJP के खिलाफ मैंडेट मिला इस क्योंकि उनको बहुमत का आंकड़ा नहीं मिला, और lok sabha के अंदर उनको सीटें मिल रही है।
आपने कहा अगर एग्जिट पोल नतीजों में तब्दील होता है तो ये सरकारें या तो गिर जाएंगी या गिरा दी जाएंगी, ये दोनों परिभाषाओं में अंतर क्या है?
देखिए, एक तो ये है कि पहले जो इंदिरा गांधी के ज़माने में हुआ करता था कि विपक्ष की सरकार है उसको हर हालत में गिरा देना है, ये इंदिरा गांधी का बड़ा टेस्टेड फार्मूला था और वो चलने नहीं देती थी, वो सरकार गिरा देती क्योंकि विपक्ष को हमेशा कमजोर करके रखना है। आज की तारीख में मुझे लगता है कि सरकारों को बर्खास्त करना उतना आसान नहीं है, क्योंकि उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश का एग्जाम्पल है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला बहुत स्पष्ट है इस मामले में।
फैसला भी है, ठीक बात।
लेकिन दूसरी बात क्या है कि जैसे आपने गुजरात के अंदर देखा, गुजरात के अंदर कांग्रेस पार्टी के विधायक थे, 7-8 विधायक चुनाव के ठीक पहले वो क्रॉस ओवर कर जाते हैं। जो विधायक क्रॉस ओवर करता है, अगर 2/3 में, अगर 1/3 नहीं होता तो उसकी सदस्यता चली जाती है।
ठीक बात।
या आप तेलंगाना के अंदर देखिए, टीआरएस ने कम से कम कांग्रेस के 1/3 विधायक इधर से इधर आ गए। ये क्या है, 114 है, 114 में से अगर आपने 10 भी इधर तोड़ लिए या उन्होंने इस्तीफे दे दिए तो सरकार गिर गई, और सरकार गिर गई तो या तो BJP की सरकार बनेगी या नहीं बनेगी।
Lok sabha चुनाव की हर खबर जानने देखने के लिए आप देखते रहिए MPTak। Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा।